पाकिस्तान के हालात कितने ज़्यादा खराब हैं ये बात पूरी दुनिया से छिपी हुई नहीं है पाकिस्तान के जो अवाम है वो कैसे आटे आटे के लिए तरस्ती है इसे पहले कई सारी खबरे और कई सारी तस्वीरे पाकिस्तान से सामने आ चुकी है लेकिन एक बहुत हैरान कर देने वाली खबर जो सामने आई है वो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी दरसल पाकिस्तान के ही कुछ लोग जो की सौधी अरब उम्रा वीजा पर जा रहे थे उन्हें बीच फ्लाइट से इसलिए उतार दिया गया क्योंकि वो उम्रा करने के मकसद से वहां नहीं जा रहे थे मुल्तान एरिपॉर्ट पर बकाईदा उन्हें पकड़ लिया गया हिराशत में ले लिया गया लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि इससे पहले ये जो आकड़ा है वो पूरे देश के लिए पूरी दुनिया के लिए क्या कहता है और कितनी बार इससे पहले जो पाकिस्तान के अवाम के लोग है यानि कि वहाँ पर रहने वाले जो लोग है वो कितनी बार अपना मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क में और खा पुरुष बलकि इसमें महिलाएं भी हिस्सा लेती है, यानि कि महिला भी पाकिस्तान से निकलती है, साओधी अरब जाती है, और उसके बाद बहाँ पर भीख मांगने के रादे से जाती है, चाहाँ आप यह भी जानी है, इस तस्वीर को मैं आपको बता हूँ, लेकिन उससे तीन दिन में की जा सकती है, अब आप यह समझें कि वो कितनी जादा पाक जगा होती है, कोई भी मुसल्मान वहां पर कोई भी ऐसी हरकत करने से पहले सौ बार सोचेगा, उपर वाले का खयाल करेगा, लेकिन जो खबरे निकल कर सामने आ रही हैं, और आकड़ा तो यह भी कह पार दिया गया, लेकिन यह पहली तस्वेर नहीं है, यही चापा गया, यही अखबार में बताया गया, कि कैसे वहां पर बुखमरी तो है ही, लेकिन अब वहां की अवाम को आप सोचिए, कि उनकी मानसिता भी किस तरीके की हो गई है, कि वो जानते हैं कि पाकिसान में रहक परसंट जो बिखारी भीक मांगते हुए अरिस्ट किये जाते हैं, और इसमें खास तोर पर इराक का नाम शामिल है, سौदी अरप का नाम शामिल है, वो 90 परसंट यह बहुत बड़ा आकड़ा है, 90 परसंट लोग पाकिस्तानी मूल के होते हैं, आपको यह भी मूल के होते है जो राजदूत है एराक और साओधी अरब के वो ये भी कह चुके हैं कि जो जेले हैं वो भड़ चुकी हैं गिरफ्तारियों से हिरासत में जब लिया जाता है तो सबसे ज़ादा जो जेब कत्रे होते हैं जो बिखारी होते हैं भीग बांगने वाले लोग होते हैं वो पाकिस् G20 भारत की तरफ से सफलता पूरवक उसकी मेजबानी की गई थी तब उनका एक बयान सामने आया था उनकी तरफ से कहा गया था कि पाकिस्तान बेगेंग को मनी वाइल इंडिया रीज दी मून यानि की G20 का सफलता पूरवक महां पर आयोजन किया जा रहा है वहां पर इंडिय चांद पर पहुंच रहा है लेकिन पाकिस्तान की भाहता लिव्य का बाकिस्तान के ये चांदेराश पेंड़ करनी के उप मांधने की वहां से किशुचा है हरा है आपको ज aquesta तक आतंगवात का समर्थन करेगा तब भारत के जो अच्छे मित्रे हैं वो कभी भी पाकिस्तान का साथ नहीं देंगे और बड़े वैश्वित मंच पर ये भी साक्षात होता हुआ दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान के जो कभी करीबी रहते हर कोई अब पाकिस्तान का साथ छोड़ता चला जा रहा है लेकिन यह सथी बहुत जादा खराब भी है बहुत जादा परेशान भी करती है कि कि आप पर जो पाकिस्तानी है वो जाकर भीक मांग रहे हैं और वो भी उम्रा का वीजा लेकर यानि कि आप पवित्र तीर्थी यात्रा करने का वीजा लेते हैं उसके बाद आपको ऐसी हरकते करने पड़ती है हलाकि उसका रिजल्ट ही होता है कि बीच फ्लाइट से आपको उतार दि